दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग compare करने वाले हैं snapdragon 888 और exynos 1080 को, और ये दोनों ही चिपसेट लेटेस्ट प्रोसेस पे बने हुए चिपसेट्स है। snapdragon 888 ज़्यादातर प्रीमियम स्मार्टफोन को टारगेट करेगा और exynos 1080 ज़्यादातर अपर Mid-range स्मार्टफोन को टारगेट करने वाला है। Geekbench Score और Antutu Benchmark Score के अलावा बाकी के फैक्टर्स को भी हम लोग इस वीडियो में compare करने वाले और आपको बताते हैं कि एक्चुअल में आपके लिए बेहतर कौन सा होने वाला है। सो, अगर आप इस चैनल पर ना आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते। You are watching my YouTube channel Techexplainer. चलिए जानते हैं कुछ बढ़िया। सबसे पहले हम लोग प्रोसेस की बात करते हैं। दोनों ही chipset 5 N M fabrication process पे बने हुए, मतलब यहाँ पे दोनों ही चिपसेट आपको पावरफुल और एफिशिएंट मिल जाने वाले हैं। Architecture की बात करूँ तो यहाँ पे दोनों ही चिपसेट 64 बिट Architecture पे बने हुए चिपसेट है और वन प्लस थ्री प्लस फोर का कोर डिस्ट्रीब्यूशन आपको दोनों ही चिपसेट में देखने को मिल जाता है। CPU Performance की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो सबसे पहला हाई परफॉर्मेंस कोर आपको मिल जाता है A R M Cortex X one का, जिसकी फ्रिक्वेंसी आपको टू पॉइंट एट फोर गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। बाद में आपको तीन मिड परफॉर्मेंस कोर मिलते हैं A R M Cortex A seventy eight के, जिसकी फ्रीक्वेंसी आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। आखिरी में आपको चार एफिशिएंसी के लिए कोर मिल जाते हैं A R M Cortex A fifty five के, जिसकी फ्रीक्वेंसी आपको 1.8 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। Exynos 1080 की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको पहला हाई परफॉर्मेंस कोर मिलता है A R M Cortex A seventy eight का, जिसकी फ्रीक्वेंसी आपको 2.8 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। बाद में आपको तीन मिड परफॉर्मेंस कोर मिलते हैं A R M Cortex A seventy eight के, जिसकी फ्रीक्वेंसी आपको 2.6 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। बाद में आपको चार एफिशिएंसी के लिए कोर मिल जाते हैं A R M Cortex A fifty five के, जिसकी फ्रीक्वेंसी आपको 2.0 गीगाहर्ट्ज़ की मिल जाती है। वैसे देखने में आपको दोनों में exynos 1080 बेहतर लग रहा होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। snapdragon 888 प्रोसेसिंग के मामले में भी बेहतर है और सेकंड थिंग इसमें कोर्टेक्स एक्स वन वाला सुपर कोर है, which is very powerful core and ऊपर से इसकी फ्रिक्वेंसी भी 2.84 गीगाहर्ट्ज़ की है। मिड कोर और एफिशिएंसी कोर की फ्रीक्वेंसी तो exynos 1080 में ज़्यादा मिलेगी, लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो बेहतर CPU Performance snapdragon 888 में ही मिलने वाला है। जीपीयू की मैं बात करूं दोस्तों, snapdragon 888 के अंदर एड्रेनो 660 दिया गया है, exynos 1080 के अंदर A R M Mali G seventy eight M P ten वाला जीपीयू दिया गया है। जीपीयू के सेक्टर में दोनों ही अपने अपने घर के बादशाह है। exynos 1080 में हमें टेन कोर वाला Mali G seventy eight M P ten G P U दिया जा रहा है, which is powerful but less than Snapdragon 888, क्योंकि snapdragon 888 में एड्रेनो 660 को अपनाया गया और गेमिंग के लिए तो मैं बोलूंगा इससे बेहतर जीपीयू प्रोसेसिंग आपको ए फोर्टीन बायोनिक भी नहीं दे पाएगा। जीपीयू प्रोसेसिंग में snapdragon 888 ही बेहतर होने वाला है। कैमरास की बात करूँ, snapdragon 888 के अंदर आपको अप टू 200 एमपी तक के सिंगल कैमरा का सपोर्ट मिलता है और अप टू 84 एमपी तक के सिंगल कैमरा का सपोर्ट 30 एफपीएस पे जीरो शटर लैग के साथ में मिल जाता है। इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पे आपको डुअल कैमरा का सपोर्ट 64 एमपी प्लस 25 एमपी का 30 एफपीएस पे जीरो शटर लैग के साथ में मिल जाता है और 28 एट एम पी के ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट थर्टी एफ पी पे जीरो शटर लैग के साथ में मिल जाता है। exynos 1080 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको सिंगल कैमरा का सपोर्ट अप टू 200 एमपी तक के मिलता है और 32 प्लस 32 एमपी के डुअल कैमरा सपोर्ट मिल जाता है। लोग यहाँ पे सिंगल कैमरास में तो दोनों ही अप टू 200 एमपी तक का सपोर्ट दे रहे हैं, बट snapdragon 888 में एडिशनल 28 एमपी ट्रिपल कैमरा का सपोर्ट दिया जा रहा है और डुअल कैमरास भी आपको बेहतर मिल रहे हैं। That's why snapdragon 888 is winner here. RAM और स्टोरेज की मैं बात करूँ, snapdragon 888 के अंदर up to L P D D R five का सपोर्ट मिलता है। यहाँ पे फ्रिक्वेंसी मिल जाती है थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ की, सिक्सटीन जी बी की मेमोरी डेंसिटी मिलती है और यूएफएस 3.1 का नेटिव स्टोरेज मिल जाता है। exynos 1080 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको L P D D R five तक का सपोर्ट मिलता है, जहाँ पे फ्रिक्वेंसी आपको मिल जाती है टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड फिफ्टी मेगाहर्ट्ज़ की और साथ में L P D D R four X का भी सपोर्ट मिल जाता है। यूएफएस 3.1 का नेटिव स्टोरेज मिलता है और सिक्सटीन जी बी की मेमोरी डेंसिटी मिल जाती है। RAM और स्टोरेज में डिफरेंस सिर्फ आपको मेमोरी फ्रिक्वेंसी को लेके देखने को मिलेगा, बाकी की चीज़ें तो दोनों में एक जैसी ही दी गई है। डिस्प्ले की बात करूँ, snapdragon 888 में फोर के रिजोल्यूशन का सपोर्ट सिक्सटी हर्ट्ज पे मिलता है और Q H D plus resolution का सपोर्ट वन फोर्टी फोर हर्ट्ज पे मिल जाता है। exynos 1080 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको W Q H D plus display का सपोर्ट नाइन्टी हर्ट्ज पे मिलता है और फुल एच डी प्लस डिस्प्ले का सपोर्ट वन फोर्टी फोर हर्ट्ज पे मिल जाता है। हालांकि 90 हर्ट्ज पे W Q H D plus resolution का सपोर्ट exynos 1080 में दिया जा रहा है, ग्रेट, बट snapdragon 888 में स्टैंडर्ड रिफ्रेश रेट पे फोर के रिजोल्यूशन का सपोर्ट है, which is greater than Exynos 1080 W Q H D plus resolution support. बाकी वन फोर्टी फोर हर्ट्ज पे Q H D plus resolution वाला सपोर्ट भी snapdragon 888 आपको दे रहा है। That's why snapdragon 888 is winner here. Connectivity की मैं बात करूँ, snapdragon 888 के अंदर आपको स्नैपड्रैगन की तरफ से X sixty five G modem दिया जा रहा है, जो कि एक इंटीग्रेटेड फाइव जी मॉडेम है। यहाँ पे आपको डाउनलोडिंग स्पीड seven point five G B P S की मिल जाती है और upload speed up to three G P S तक की मिल जाती है। exynos 1080 की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे भी आपको इंटीग्रेटेड फाइव जी मॉडेम दिया गया है और यहाँ पे डाउनलोडिंग स्पीड आपको अप टू five point one G B P S की मिलती है और अपलोड स्पीड आपको अप टू three point six seven G B P S तक की मिल जाती है। Connectivity में exynos 1080 हमें थोड़ी सी बेहतर अपलोड स्पीड दे रहा है, जबकि snapdragon 888 में बेहतर डाउनलोडिंग स्पीड है, लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो Connectivity में snapdragon 888 ही बेहतर मिलेगा आपको। Antutu Benchmark की अगर मैं बात करूँ, snapdragon 888 ने स्कोर किया है 847 के, जबकि exynos 1080 ने स्कोर किया 693 के। Geekbench Score की अगर मैं बात करूँ, snapdragon 888 ने सिंगल कोर पे स्कोर किया है 1226 और मल्टी कोर पे इसने स्कोर किया 3739, जबकि exynos 1080 ने सिंगल कोर पे स्कोर किया है 922, जबकि मल्टी कोर पे इसने स्कोर किया है 2723। दोस्तों यहाँ पे हम लोग Conclusion की बात कर लेते हैं। देखिए एफिशिएंसी में तो दोनों ही चिपसेट आपको बेहतर मिल जाएंगे because five N M का Fabrication Process है, लेकिन अगर हम लोग C P U and G P U Performance की बात करें तो वहाँ पे snapdragon 888 आपको एक बेहतर परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर पाएगा। Qualcomm ने अपने चिपसेट में इलाइट गेमिंग को भी अपग्रेड किया है और सुपर कोर भी आपको यहाँ पे दिया जा रहा है। और ये वाला जो कोर है ना दोस्तों, ये आपको exynos के 2100 में मिल जाता है, लेकिन exynos 1080 में आपको ये नहीं मिलता।
और दूसरी चीज़ है कैमरास, डिस्प्ले और Connectivity, यहाँ पे भी exynos 1080 snapdragon 888 से पीछे रहेगा। बाकी की चीज़ें तो Antutu Benchmark और Geekbench Score ने क्लियर कर दिए, यहाँ पे snapdragon 888 क्लियरली विनर है। snapdragon 888 बेहतर रहेगा या फिर exynos 1080 बेहतर रहेगा, तो यहाँ पे क्लियरली तो बता चुका हूँ मैं, लेकिन आप भी बता सकते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी होगी ना तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा, क्योंकि इस तरीके की डेली बेसिस पे आपको वीडियोस मिलते रहेगी। हमने तो आज चिपसेट कंपेरिजन किया है, बाकी आपको स्मार्टफोन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी वीडियो इस चैनल पे मिलने वाली है। तो फिलहाल मिलेंगे अपने अगले टेक वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।